संस्क्रिद दर्शन चैनल में आप सभी का स्वागत है भाषा विज्ञान में हमने अब तक गिरिम नियम से सम्मंदित कुछ उद्हाणों सही विश्तृत में जानने का प्रयास किया था पांच नियम बताई थे हमने उसमें से एक नियम ही जाना आवी तक आज हम दो नियमों के बारे में जानने का प्रयास करेंगे गरासमान महुदय के अनुसार एक नियम है और दूसरा वर्नर महुदय है उनके अनुसार एक नियम है इन दोनों विद्वानों के द्वारा जो जो नियम मनाए गया आज पूर्ण रूप से जानने का प्रयास करेंगे और अपनी तरफ से कोशिश करेंगे कि आपको कभी भी किसी भी प्रिशन पत्र में इस वीडियो के बाद कोई समस्या ना आए ये पूरी कोशिश रहेगी आशा कर रहे हैं आपको वीडियो साहिक अवस्य सिद्ध हो रही होगी तो हम चलते हैं सीदे ग्रासमान वाशा विज्ञान हैं इसमें दूश लोग हैं उनको लेग लेते हैं फिर हम आगे चर्चा करेंगे प्रत्थम हैं महाप्राण द्वईयुक्ता बड़े अक्षा लिखने का अभ्यास नहीं है कोशिश कर रहा हूँ महाप्राण द्वईयुक्ता द्वईयक्षारा मूलधातवाह महाप्राण आध्या नाशास्याद ग्रासमान विधो इस मरते दूसरा श्लोक है पूर्वं उदात्य होगे तू पूर्वं उदात्य होगे तू ग्रमा के नियमो भवेत आनिथा दूईपदा वृत्य है वर नरेनियमे सती ठीक है बस यह दो इस लोग हैं अब हम इसमें विश्त्रित में थोड़ा सा जाने का प्रयास करेंगे और कोशिच करेंगे कि आज के बाद आपको इसमें कहीं कोई भी प्रसंद नहीं छूटे ठीक है महा प्राण द्वय युक्ता यह भारोपी भाषा से संबंदित है भासा विज्ञान में हम जो अध्यन कर रहे हैं इसको बस याद रखना है तो जो नियम में परवर्तन हुआ है वो मूल भारोपी भाषा को लेकर के विश्यक चर्चा बना हुआ है तो यहां पर जो मूल भारोपी भाषा याद रखना यह अमने रुत्व के माध्यम से बद्धिन किया है और वियाकन जितने भी वियो आखन पढ़ने वाले जो लोग है अध्यन करने वाले जो लोग आती बिग्धु है ये धातु के द्वारा सारी उत्पत्तियां हो जाती हैं तो ये बहुत कर रहे हैं दू यक्षरा मूल धात्वा अर्थात महाप्राण से युक्तु थी मूल धात्व युक्ती भारुपी भाषा में वो दो महाप्राण भाषा से युक्तु थी अर्थात उनमें दू महाप्राण अब दो महाप्राण से हैं सोश्म महाप्राण याद रखना है आपको महाप्राण फिर बहुत समस्य हो याद करने पड़ेंगे अल्प्राण महाप्राण फिर उन याद करने पड़ेंगे महाप्राण के अंतरगतर्गत आता है और महाप्राण से घृर क्या ह desserts महाप्राण आदिनाशास्याद यानि महाप्राण में जो दो धातों में दो अक्षर थे वो महाप्राण इतो तो उनमें से पहले का महाप्राण का अर्था था का नाश हो गया ग्रासमान विदव इसमर्ते यह ग्रासमान ने विधी बताई है कैसे, इसको थोड़ा सा जान लेते हैं, ठीक है ना, जैसे धा है, धा जो बना था रूप, वो बना था दधामी, ठीक है, अब इसका जो रूप बना, दधामी, इस तरह से ये रूप बना, मूल धातु धा, प्राण युक्त हो दी है, तो इसमें एक धा और ये धा, इसमें हा धा, अगर इसको तोड़ा सा इंगलिस में लेकेंगे, तो बात पोशाफ हो जाएगी, इंगलिस में हम जानते हैं, डी एच से धा बनता है, ठीक है, तो डी एच से धा बनता है, तो हा युक्त धनी है ये, अर्थात महाप्राण है, उश्म युक्त है, धा, तो ये दो धा क्रम से आ गए, तो इसमें बता रहे हैं, दू यक्षरा मूल धात्बा, फिर क्या हुआ, जैसे ही वो रूप उसके चलनी लगे, अर्थात वो बिभार ने आए, त उसका जो पहला अक्षर था, उससे हा की धनी निकल गई, तो ये धा, जो था उसमें से डी एस से बनता था, तो हा उसमें से निकल गया, अर्थात महाप्राण की एक धनी थी, महाप्राण का जो एक अक्षर था, जिसको हा धनी की नाम से जानते हैं, वो निकल गया, तो बच महाप्राण का नास हो गया यह ग्रासमान के नियम के अनुसार इन्होंने ऐसा बताया है तो यहां पर दधामी रूप इसका देखनों के मिलता है अब कभी-कभी ऐसा होता है अब जैसे दधामी है तो इसमें प्रथम में आदमी नास हो गया और दुतिय में हा है लेकिन कभी-क बाकी दोनी जैसे ही निकल जाएगी तो हाँ पहले वाले में आ जाएगा ठीक चलिए अब एक भाब भवार नाम सुनाओगा भवार जो बनता है वो बभवार बनता है यह इसका उधान दूसरा है प्रतम उधान यह वाला हो गया दूसरा उधान यह वाला हो गया मैं भी और उधार और दूँगा तो भभार में क्या हुआ ये प्रथम और दोनों दुनिया क्यासी है महाप्राण युक्त है तो महाप्राण युक्त जब भी प्रियोग में आएंगी तो उनके प्रथम जो अक्षर है उससे हा की दुनी अर्था पहले महाप्रार का नास हो जाएगा सीधा मतलब इसका तो यहां क्या हुआ बी एच से बनता है ऐसे नहीं समझेगा तो यह बी वर्च एगा हर्ता था का नास हो जाएगा महाप्रार का नास हो जाएगा तो बवहार ऐसा रूप यहां पर बन गया यह किसके अनुसार है यह ग्रासमन महदय के अनुसार आए इसको बसे आद रखना है यह जो कीतों उदहान आ जाते हैं कि दधामी में जब यह दधामी रूप बना तो इसमें कौन सी ध्वनी निकल गई अर्था किस का नाश हुआ और किस के अनुसार हुआ किस नियम के अनुसार हुआ उन नियम का नाम बताईए इस तरह ऐसे प्रशन आ जाते हैं जब आप देखेंगे पिछली दस साल तक की पिपर तो आपको इसी में से एक नए हर एक प्रशन इसी में से आ जाएगा जियों की तो उदहान आप कितनी बना लीजी अब ठीक है चलो मैं एक दो देख लेता हूं इसमें एक महाप्राण है तो पहले का नास हो जाए बन जाएगा यह बुध कर बन जाएगा बुधती इस तरह से इसका रूप बन जाएगा तो पहले अक्षर में से हा की दोनी निकल गई है इसको इंगलिस में और कुछ बोलते हैं एक गातिक भासा में इसी को विदान के नाम से जाना जाता विदान इसमें विदान इस तरह से लिखा गया है ठीक है बोलती को अभी आ जाता है कि बुधती को गातिक भासा में क्या लिखा जाएगा यह सीधा प्रिशन बनता है कभी प्रिश्ण बन जाए कि बोधती को गातिक भासा, याद रखना ये गातिक भासा है, अब गातिक भासा करा है, मैंने पहले बताई है, ये जर्मन भासा से ही सम्मंदित है, आप पिछला वीडियो मेरे अवस्च्छ देखें, उसमें मैंने सारी बात पता हैं, इसमें से आपको बता दिया है मैं एक बार बता चुका हूँ आपको इसमें कि बहासा विज्ञान का हम विशेशग नहीं है कोशिश करते हैं आपको थोड़ा सा समझाने की तो इस तरह से इसको बोल सकते हैं इसमें एक दो धान और वे दूमें आपको दव को अंग्रेजी में इन्होंने जो दर्साया है क्या लिखा है इन्होंने टी ओ यू बी एस दाउस ऐसे तरह से लिखाया है कुछ दाउस यह गातिवासा यह भी गातिवासा का है ठीक है न याद रखना है जाद नहीं चाहते हैं ठीक है गातिवासा का ही उधार है दाउस तो यहाँ दू धनिया थी उसमें से एक प्राण महाइपनाचि जो द्धनी थी हा को याद रखना हे निकल गया तो बबच गया यह बन turned दव्स ठीक आजाता है कि दब को गास्वासा में किस रूप में लिखा जाता है याद रख न किस रूप में लिखा जाता है है इसमें ज्याना संजने के लिए नहीं आप अगर पिछले द्साल की क्या यह तो है तो आपको पता चलेग dibuj N항 सब्हें से सब्हING एक बाहर नहीं जाए गाए तो मिली सब्हें से जरूर बताएं से जरूर ऑगे एदनेchnya इस लिपना और तो आपको थोड़ा सा जैसे हो है हो होती होना चाहिए था लेकिन हो होती क्या हो गया जो होती हो गया ठीक है यह आजाए कभी एक है बुद्ध बुद्ध और है बुद्ध सुप और है बुद्ध हो एक ही चीज है यह बस आपको थोड़ा से यहाँ द्यान देना यह चार हिस्से एक ही है इसमें देखिए बुद्ध है तो इसमें पहले मैं से हा की ध्वनी निकली है इसमें बताया गया है कि यदि पहले मैं से हा की ध्वनी निकल जाएगी तो दूसरे में अवश्र रहेगी अर्था दो महाप्रानों में से एक माप्रान अवस्च रहेगा इसलिए थोड़ा सा ये उधान देख लेते हैं तो इसमें दूसरे में से दूसरे में धोनी है और पर्थम्में से हागी धोनी निकल गई है इसमें पर्थम्में मौजूद है और दूसरे से हागी धोनी निकली है इसमें प्रथम्मे है इसके दूसरे से हा की धोनी निकली है ये वाला ये स्टार्वरणार बुत्सू ठीक है इसी तरह से इसमें प्रथम्मे से हा की धोनी निकली है ये उदाहरन आपको जियों की तो मिल जाएंगे ये पूछ लेता है कि किस मैं से महाप्राण की धोनी निकली इसमें जाला विस्तिरत में मैं क्या समझाओं इसमें कुछ सम्झाने के लिए खास नहीं है बस आपको यह याद हो गया तो उसके बाद में सारी बातें याद हो जाएंगी एक बार फिर एक बार बता देता हूं महाप्रान से युद्टु दो अक्षर हो तो मून धातु में य यह ना सितात पर हा की दोनी जो सोस महा है वो निकल जाता है यह आता है बार बार को कौन सी दोनी निकलती है तो हा याद रखना है तो सोस महा की दोनी निकल जाती है यह किसके अनुसार है यह गिरासमान के अनुसार माना जाता है ठीक है अब इसको ज़्यादा लंबानी इसी तरह के आप उधानत बहुत सारे देख सकते हैं अब इसमें देखिए पूर्वम उधात्तु योगेतु गिरिम आखे नियम हो भवेत। नहीं समझ में आ रहा ना इसमें समझ में आती नहीं चीजें अनित्था दूपदावरती बर्नर नियम ही सती बर्नर नियम ने क्या किया है जो ग्रिम ने नियम दिया था क्या दिया था का ता पा खा था फा होता है यह दिया था आपको पहला अध्यन करना पड़ेगा तो वो कब होता है इस बात को यह बता रहे हैं बर्नर ये बता रहे हैं कि पूर्वम उदात योगेतु यदी का पा से पहले उदात अक्षर हो अब उदात अनुदात स्वरित ये तीन अक्षर होते हैं आपको इसको थोड़ा सा याद रखना है उदात मतलब जिसमें हम जिस जो अक्षर जिस स्थान से उचरित किया राता है उसी इस्थान के उचे से स्थान से और उसी इस्थान का बड़ा टिपिकल अज़स को समझे ना थोड़ा ध्यान दो उदात अनुदात और स्वरित ये तीन स्वरों में सभी अक्षरों को सभी स्वरों को बांट दिया गया है उदात से तात्र होता है उच्चे उदाता है निच्चे उदाता है समार है सुरत है ये सूत्र उता बहुत याद किया है लेकिन ये आज तक समय नहीं आए इसको मतलब क्या है इसका तात्र होता है उदात कोई अक्षर है जब वो अपने इस्थान से उच्रित होता है लेकिन वो इस्थान हम ऐसे समारूप से बूल देते हैं जब उसी स्थान से उसके उच्छे इस्थान से इस पर्स करते हुए उसका चालान करा है जैसे कंट है कंट में भी अगर कोई उचान करना है उदात का तो कंट का उच्चे स्थान जहां होगा कंट में वह सार स्थान हो सकते हैं एक स्थान ना हो उसके उच्चे स्थान से उसको उचरित करते हैं तीजी अवाज में ती ब्रवाज में तो वो उदात के नतरगे जाता है अनुदात में उसी स्थान का नीचला हिस्सा जो होता है नीचिका भाग जो होता है उससे एदी उस अक्षर का उचण किया जाता है तो वो स्वरधकर लेता है इसको इस तरह से जर्क बूलते हैं जूत उनुचान की उपर उता है जिस इस्थान से जो अक्षर बोले आते हैं के 3 ईश्था कर लीजिए तो उपर फूला हूं उपर उहाला मद्ध और नीचे वाला तो उपर वाले हिस्से से उदात होगा नीचे वाले से अनुदात होगा मद्धिन से जो अब दिन किया जाएगा या जो चान किया जाएगा वो स्वरित कंत्र करताएगा ठीक है तो यह बही बता रहे हैं या और इसमें समय की भी समस्य में होती है बात अब यहां पर अनदात जो है जो भी अक्षर होगा उसको एक बट्टे 6 सेकंड में उचार्ण करना है अनदात के जो भी वर्ण है जो भी अक्षर है अब उदात में जब भी पहुंझाएंगे तो एक बट्टे 6 इंटू दो दसमलब 5 सेकंड अर्थाथ ढ़ाई गुना इसमें समय ज़्यादा लेना है अनदात की अपिक्षा अब स्वरित का इसकी देखिए थोड़ा सा इसमें अब अंतर आ गया जबकि स्वरित का समय होना चाहिए उसके साब से कम लेकिन इसमें तीन सेकंड ज़्यादा लेते हैं इसमें तीन सेकंड की गुना कर दीजिए यानि तीगुना धाई गुना और एक बटे छे सेकंड इस तरह से इनका उच्चान करते हैं तब भी ये निकल के आ जाते हैं उदात अनदात और स्वरित ठीक है और अधिक विश्तित में अध्यन कराने का प्रयास करेंगे क्योंकि नेट में स्वरों की पूरी विवस्ता दे रखिए जब उसका ध्यन करेंगे तब देखेंगे क्या हो सकता है उसमें तो का तापासे ये कह रहा है पूर उदाते योगे तू यानि कि का तापासे यदि पहले उदात हो अक्षर कोई भी तो क्या होगा गिरिम आखे नियम होगी तो गिरिम आखे यानि गिरिम ने जो बोला है वो नियम लग जाएगा ठीक है तो खा होगा था होगा और फा होगा किस्किस्तान पर काकिस्तान पर खा ताकिस्तान पर था और पाकिस्तान पर फा कब जब इन से पहले उदात अक्षर होगा बर्न याद कर लो सु भेले ना होकर के का तापा के बाद में यधी उदात अक्षर होता है, उदात तस्वर होता है, अक्षर मांगे चलिया, तो अनुथा दू पधावर्ती अर्थार दो पग आगे कारे हो जाता है, ये इनका ताथ पर इसका, जैसे काखा, गा, ताथा, दा, पाफा, बा, ये इनका अनुसार है, यदि काथापा से बाद में उदाथ तो कोई भी अक्षर, तो काकिस्थान पर गा हो जाता है, ताकिस्थान पर दा हो जाता है, पाकिस्थान पर बा हो जाता है, ये इनका ताथ है यदि का से पूर्वदात होगा तो कागिस्तान पर खाओगा पाकिस्तान पर था वह और पाकिस्तान पर फाओगा यह जहावाला मामला है थोड़ा सा ध्यान देंगे पुस्तक को लेकर के बैटेंगे और इस दो उधाहांट देखती चलें आंगे तो यह बागतें बिलकुल साफ हो जाएंगे ठीक है अमने इनके उधार देने का है यहां लिखने यहां लिखें देता हूं सीदे उसको बार में समझाओंगा देखिए इसमें एक चार्ट सा दे रखा है संस्कृत लेटिन गाथिक मैंने गाथिक वासा के बार में चर्चा की है आप से अंग्रेजी और ध्वनी परिवर्तन ठीक है इसको थोड़ा का समझेंगी मैं इसमें बना देता हूं जैसा इसमें लिख रहा है अंहें है तो सकते हैं Jax सब्सक्राइब कर दो कि सम्झाएंगे इसको थोड़ा प्रशन इसी में से आजाता है आप जब भी देखेंगे हंडर बन परशन इसी से आता है बाहर से नहीं आता तो यहां पर यह कौमा के द्वारा जो दर्साय गया है इसको थोड़ा द्यान देखेंगे वो इसलिए दर्साय गया है क्योंकि उदात स्वर को बोलते समय भी पता नहीं चल पाते हैं उदात का उचान कर रहे हैं उदात का यह कह रहे हैं थोड़ा से हाँ देना पूर्वम उदात योगे तू यदि का ता पा का ता और पा यदि पूर्वम उदात होता तो क्या होता खा था फा होता लेकिन का ता पा के बाद में उदात है तो क्या होगा तो हमको याद रखना है दूई पदा वरतिय अर्थात आग वा हो जाएगा तो युवकस जो प्रियोग है वो का के बाद में सब्दों को साइद जादा बल मिल रहा है इसलिए यहां क्या हो जाएगा यह लेटन वासा है इसको आप याद करें अन्था की दस्टी में मुझे नहीं पता आपकर क्या करना यह तो चार्ट था इसलिए मैं नहीं दे दिया है आप देख लेना इसमें मुख्य चीज है गातिक वासा यह बहुत आता है तो यहां पर का के स्थान पर क्या हो जाना चाहिए गा हो जाना चाहिए तो यहाँ पर का के स्थान पर गा हो गया है ठीक है का के स्थान पर गा तो जग्स बन गया आगे है सतम तो शतम में टा के स्थान पर दा हो जाना तो यह डी जो है वो दा हो गया है हुंड बन गया है यह भोट आता है कि शतम के स्थान पर गातिक भासा में क्या होगा तो याद रखना हूंड होगा और सब्तन सब्तन जो प्रियूग के आ गया है उसमें पाके स्थान पर बा होगा ये आ गया पाके स्थान पर बा का प्रियूग किया जाएगा ये किस के अंसार चला है ये अन्था दूपदा वृत्ति के अंसार चला तो ये इसमें आपको याद करना है ये गातिक भासा के अमसार है जग का इसमें यंग हो गया है हंड का इसमें 100 हो गया है सिवन का इसमें 7 हो गया है इस तरह से ये प्रियोग किया गया है वर्नर के अमसार तो अब वर्नर के अमसार याद रखना है ये थोड़ा सा वर्नर के अ कठिन है समझना यदि आपके ना समझनाया हो तो आपको याद कर लेना है कंठस्त कर रहना है आपको इसको चार्ट को याद कर रहना है वो इससे कोशन बाहर नहीं जाएगा आपका यह आप मान के चलिए ठीक है और यह दुबार अगर आप देखेंगे पुस्तक के साथ भी प कर दो एंदवाद